studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों भारत और कनाडा के बीच में जो भी डेवलपमेंट हो रहा है उसमें तेजी से आपको बदलाव देखने को मिलेगा। हर पल कुछ ना कुछ नई खबरें आ रही हैं और लेटेस्ट यहां पर मैं आपको बता दूं, जो सोर्सेज के माध्यम से और मीडिया के अंदर काफी हद तक इसको बताया जा रहा है वो ये है कि जो Pakistan Spy Agents हैं वो सीक्रेटली मीट कर रहे हैं खालिस्तानी ग्रुप से। जी हां, खालिस्तानी ग्रुप से कनाडा के अंदर जो पाक स्पाई एजेंट हैं, आईएसआई एजेंट्स हैं, वो मुलाकात कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं जो भी कुछ अभी आपको देखने को मिल रहा है उसमें कॉन्स्पिरेसी भी बताई जा रही है और ये बात सच है, इसमें कोई किसी से छुपा नहीं है कि there is a nexus between Pakistan ISI and Canada. Canada के अंदर जो खालिस्तानी जो एक्सट्रीमिस्ट रहते हैं उनके दोनों के बीच में, पाकिस्तान आईएसआई के बीच में काफी बड़ा नेक्सस देखने को मिलेगा। तो इसके बारे में ओवरऑल मैं आपको बताऊंगा। और लेटेस्ट खबर यहां पर एक और जो आई है वो ये है कि भारत ने कैनेडियंस के लिए जो वीजा है उसको सस्पेंड कर दिया है और इसके बारे में हम देखेंगे क्या हुआ है, उसमें काफी कुछ जानने को है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा, आप में से जितने भी लोग UPSC प्रीलिम्स से लेकर Interview तक की पूरी तैयारी एक बैच में करना चाहते हैं, कल से हमारा तीन live batch pure English, pure Hindi और इंग्लिश बैच स्टार्ट हो रहा है। हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए, कमेंट सेक्शन में भी इसका लिंक है, वहां पर जाकर आपको यूज करना है कोड अंकित लाइव। ये कोड इस्तेमाल करने से आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा हमारे बैचेस में। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले यह देखते हैं कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है अभी। देखिए, जो agents of Pakistan intelligence agency, आपको पता होगा आईएसआई, जो कि कनाडा के अंदर प्रेजेंट है, उन्होंने chief of Khalistan terror groups के साथ मुलाकात की है, रिसेंटली बताया जा रहा है। एक्चुअली यहां पर जो शक लगाया जा रहा है वो ये है कि अभी आपने देखा होगा मंडे के दिन, सोमवार को, जो चीफ जो प्राइम मिनिस्टर हैं कनाडा के जस्टिन ट्रूडो, उन्होंने भारत के ऊपर बिना कोई प्रूफ के आरोप लगा दिया। आरोप यह लगा दिया कि हरदीप सिंह निज्जर की जो मृत्यु हुई थी कनाडा में, उसमें भारत का रोल था। तो इसी की वजह से अब कयास ये लगाया जा रहा है कि क्या जो भी कुछ कनाडा के अंदर हो रहा था उसी के तहत कनाडा के प्राइम मिनिस्टर ने यह आरोप भारत के ऊपर लगा दिया है। और यहां पर आप देख सकते हो, देखो क्या है ना कि जो खबरें आई हैं इंटेलिजेंस सोर्सेस के माध्यम से, उसमें बताया जा रहा है कि पांच दिन पहले यह मुलाकात हुई थी। मतलब सिख फॉर जस्टिस, आपको पता होगा गुरपतवंत सिंह पन्नू, इन्होंने काफी ज्यादा एंटी इंडिया स्टेटमेंट दिया है, कनाडा से लगातार ये देता रहता है और रेफरेंडम की बात करता रहता है। तो ये जो पन्नू है वो और साथ ही साथ और भी कई सारे जो खालिस्तानी ऑर्गेनाइजेशंस के हेड हैं उन्होंने आईएसआई एजेंट्स के साथ, आईएसआई जो स्पाई एजेंट्स हैं उनके साथ यहां पर मुलाकात की है। और मुलाकात में कहीं ना कहीं यह बताया गया है, एक प्लान बनाया गया है कि जितना ज्यादा एंटी इंडिया प्रोपेगेंडा फैला सकते हैं उसको उतना ज्यादा ये लोग फैलाएंगे। और ये मुलाकात मैं आपको बता दूं जो बताया गया है कनाडा के वैंकूवर, आपको पता होगा कि कनाडा और जो यूनाइटेड स्टेट्स है अमेरिका, उन दोनों के बीच का जो बॉर्डर यहां पर आप देखोगे वेस्टर्न साइड में मैं बात कर रहा हूं, यहीं पर वैंकूवर में ये सारी मीटिंग्स हुए थे, ऐसा बताया गया है। अब इस पूरे मीटिंग के तहत जो एक प्लान बनाया गया है इसको बोला गया है प्लान के। और प्लान के के तहत मैं आपको बता दूं जो आईएसआई है वो लगातार कई सारे फंडिंग करता रहता है खालिस्तानी एक्टिविटीज को। मतलब एक तरफ पाकिस्तान है वो जानबूझकर भारत के अंदर जो एंटी इंडिया एक्टिविटीज है वो होती रहे, कहीं ना कहीं एक डिस्टेबलाइज किया जाए भारत को, उसको देखते हुए पाकिस्तान की आईएसआई जो कनाडा में रह रहे Khalistani Groups हैं उनको लगातार ये फंडिंग करते रहते हैं ताकि ये Khalistani Groups कहीं ना कहीं भारत के अंदर अराजकता फैलाते रहें। तो इसी के तहत बताया जा रहा है कि आईएसआई बहुत सारा जो फंडिंग है वो खालिस्तानी एक्टिविटीज को देगी ताकि लार्ज स्केल पर भारत एंटी इंडिया जो प्रोपेगेंडा है ये लोग फैला सकते हैं। इनफैक्ट खबरें अभी रिसेंटली ये भी आई थी कि जो भारत में फार्मर्स प्रोटेस्ट हुआ उसको भी फ्यूल करने में, मतलब चिंगारी जो लगाई जाती है ना, वो भी कहीं ना कहीं उसमें आपको खालिस्तानी और पाकिस्तान का सपोर्ट देखने को मिलेगा। और इसकी वजह से बताया जा रहा है कि आगे आने वाले समय में कुछ दिनों के अंदर आपको बहुत जल्द देखने को मिल सकता है यहां पर जो बैनर्स हैं, एंटी इंडिया बैनर्स हो गए, एंटी इंडिया जो पोस्टर्स हो गए, प्रोटेस्ट हो गया, वो सारी चीजें आपको देखने को मिलेंगी। और ये सारी चीजें प्लान के के तहत कही जा रही हैं। अब इसका सिग्निफिकेंस क्या है? देखो सिग्निफिकेंस यहां पर यही है कि ये जो भी खबरें आई है ना वो जस्टिन ट्रूडो के बयान के बाद आया है। जस्टिन ट्रूडो, आपको एक और चीज समझने की जरूरत है, जब ये जी ट्वेंटी मीटिंग के दौरान आए, आप सबने देखा यहां पर किस तरह से जस्टिन ट्रूडो का जो इमेज था वो बहुत ज्यादा खराब हुआ है। और ये मैं सिर्फ भारत की बात, मतलब कि भारत के पर्सपेक्टिव से नहीं कह रहा हूं, आप खुद अगर देखोगे कनाडा के अंदर जो मेन ऑपोजिशन के पार्टी के लीडर हैं उन्होंने खुद इस चीज को कहा कि repeatedly humiliated and trampled upon, मतलब कि कनाडा के प्राइम मिनिस्टर जी ट्वेंटी में ह्यूमिलिएट हुए हैं, ये यहां तक कहा गया है। तो बेसिकली यहां पर यही है कि क्या इसका एक तरह से बदला लिया जा रहा है, क्या जस्टिन ट्रूडो हड़बड़ी में आकर अचानक से कनाडा में एंटी इंडिया बयान दे देते हैं? तो ये सारी चीजें क्यों करी गई, क्या ये जो प्लान के है उसके बारे में जस्टिन ट्रूडो को पता था? ये बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, क्योंकि इसका आप समझिए प्रॉब्लम यह है कि भारत ने कई सारे प्रूफ यहां पर दिए हैं कनाडा को, और वो चाहता है, भारत चाहता है कि यहां पर कनाडा, कनाडा एक तरह से कोऑपरेट करे ताकि ये जो एंटी इंडिया एक्टिविटीज हैं उसको रोकी जाए कनाडा के अंदर। कैसे आखिरकार कनाडा उसको अलाउ कर सकता है? एट प्रेजेंट आप देखोगे तो 20 खालिस्तानी और गैंगस्टर जो हैं वो कनाडा के अंदर छुपे हुए हैं। और इसके बारे में मैं आपको बता दूं, भारत की एनआईए, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, और साथ ही साथ भारत की बाकी जो एजेंसीज हैं उन्होंने mutual legal assistance treaties to Canada के तहत यहां पर कई बार जो इंफॉर्मेशन है वो प्रोवाइड की है, कनाडा को बताया है और कहा है कि वहां की जो कनाडा की इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज हैं वो प्लीज हमारे साथ कोऑपरेट करें। ना तो उन्होंने कोऑपरेट किया है ताकि इन्वेस्टिगेशन हो, और ना किसी प्रकार का रेस्पॉन्स दिया है। मतलब आप सोच सकते हो, भारत अगर भेज रहा है, उनको कह रहा है कि प्लीज आप इसके ऊपर एक्शन लीजिए, कोऑपरेट करिए, तो कनाडा की तरफ से बयान भी नहीं आ रहा है। इनफैक्ट इसी साल के शुरुआत में आप देखोगे तो भारत ने नौ प्रो खालिस्तान टेरर ऑर्गेनाइजेशंस के बारे में भी कनाडा को बताया था, तो उसके बारे में भी यहां पर कनाडा की तरफ से कोई ख, कोई खबर नहीं आई। और भारत ने यह कहा था कि ये जो एक्सट्रीमिस्ट एक्टिविटीज हैं ये पंजाब के अंदर और भारत के बाकी हिस्से में फैलाए जा सकते हैं, तो प्लीज आप इसके ऊपर एक्शन लीजिए। तो देखना होगा कि ये जो अब खबर आई है कि क्या पाकिस्तान की एसआई, क्योंकि अगर इसको लेकर कोई भी प्रूफ आता है तो भारत भी उस चीज को इंटरनेशनल फोरम पर दिखाएगा। अब इन सारे चीजों के बीच अब क्या हुआ है, देखिए अब आप देख रहे होगे कि जब से ट्रूडो ने, जस्टिन ट्रूडो ने आरोप लगाया भारत के ऊपर, तो कनाडा की तरफ से पहला एक्शन लिया जाता था। जैसे कि कनाडा ने सबसे पहले यहां पर हमारे टॉप डिप्लोमेट को एक्सपेल कर दिया, हटा दिया। इसी को देखते हुए भारत ने भी यहां पर एक्शन लिया और कनाडा के जो टॉप डिप्लोमेट हैं उनको भी हमने यहां पर बर्खास्त कर दिया। फिर इसको देखते हुए कनाडा ने एक एडवाइजरी जारी की कि जो भी कैनेडियंस भारत जा रहे हैं वो सतर्क रहें। इसको देखते हुए भारत ने भी फिर ऐसा किया। लेकिन अब यहां पर आपको देखने को मिलेगा कि भारत पहला स्टेप ले रहा है और भारत ने क्या स्टेप लिया है यहां पर अपनी तरफ से, सबसे पहला वो है कि कनाडा के किसी भी नागरिक को अभी हम वीजा नहीं देंगे। जी हां, मैं आपको बता दूं, न्यू दिल्ली ने सस्पेंड कर दिया है visa services for Canadian nationals indefinitely, मतलब कब तक ये रहेगा नहीं पता। तो डेफिनेटली आप कह सकते हो कि जो रिलेशंस है भारत और कनाडा के बीच में वो एकदम लोएस्ट पॉइंट पर आ चुके हैं, ऐसा कभी देखने को नहीं मिला था। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि इसके बारे में कोई फॉर्मल अनाउंसमेंट भी नहीं किया गया है भारत की तरफ से। यहां पर इनफैक्ट मैं आपको बताता हूं कि कनाडा में कोई भी अगर किसी को भी कैनेडियन सिटीजन्स को वीजा अप्लाई करना है तो उसको एक वेबसाइट पर जाना पड़ता है, बीएलएस इंटरनेशनल, और वहां से वो अप्लाई कर सकता है। तो बेसिकली यहां पर जो बीएलएस इंटरनेशनल की वेबसाइट है वहां पर एक इंपॉर्टेंट नोटिस डाल दिया गया, due to operational reasons with effect from twenty first September Indian visa services are suspended. तो एक प्रकार से इनडेफिनेट तक यहां पर जो सर्विसेज हैं, वीजा है, वो हम कनाडा को नहीं देने वाले हैं। और मैं आपको बता दूं, इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि कोविड के दौरान तो आपको पता ही होगा कि वीजा वगैरह का सस्पेंड कर दिया गया था, चलो वो तो एक अलग मामला है, ठीक है, वायरस का मामला था। लेकिन यहां पर कोविड के बाद पहली बार ऐसा हुआ है कि भारत ने किसी देश का जो वीजा सर्विसेज है उसको ही यहां पर सस्पेंड कर दिया। अब इसके साथ साथ आपके मन में यह भी क्वेश्चन आ रहा होगा कि क्या कनाडा ने भी सेम चीज नहीं किया है, मतलब कि अगर भारत ने वीजा का जो सर्विसेज है उसको सस्पेंड कर दिया तो हो सकता है कनाडा ने भी भारतीयों के लिए जो वीजा है वो भी सस्पेंड कर दिया हो। मैं आपको बता दूं अभी तक नहीं है, जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तब तक कनाडा ने ये स्टेप नहीं लिया है। और देखिए क्या है ना कि कनाडा की इकोनॉमी कोई ऐसा नहीं कि बहुत ज्यादा अलग से मजबूत है, ठीक है, उनका एक पर कैपिटा इनकम के मामले में ठीक है, बेटर है, डेवलप्ड कंट्री है। लेकिन यहां पर आपको एक चीज समझना है कि अभी प्रेजेंट अगर आप इकोनॉमी की हालत देखोगे तो वो काफी हद तक इमिग्रेंट्स के ऊपर भी डिपेंडेंट है। मतलब कि जो इमिग्रेंट्स आते हैं भारत से, बाकी देशों से जो लोग जाते हैं कनाडा के अंदर, उससे कनाडा की इकोनॉमी काफी अच्छी खासी चलती है, तो वो उसके ऊपर डिपेंडेंट है। तो वो तो कभी ऐसा नहीं करने वाले। हो सकता है कि टेम्पररी बेसिस पर वो भी ये स्टेप ले लें देखते हुए, क्योंकि दोनों देश के बीच में टेंशन बढ़ चुकी है, तो वो देखना होगा। लेकिन आपको समझना है कि भारत सरकार की तरफ से एडवाइजरी पहले ही बोल दिया गया, स्पेशली जो स्टूडेंट्स वहां पर पढ़ रहे हैं भारत के, कि आप प्लीज सतर्क रहिए और यहाँ पर जो भी प्रिकॉशंस है वहां पर लेना है आप लेने की कोशिश करिए। एडिशनली मैं आपको बता दूं, कनाडा का जो मिशन है भारत के अंदर, उन्होंने सिक्योरिटी मांगा है भारत से। बेसिकली क्या है ना कि अगर आप देखोगे तो हाई कमिश्नर्स, जहां जहां पर ब्रिटेन का रूल था पहले, वहां पर आपको हाई कमीशंस देखने को मिलेंगे। तो कनाडा का हाई कमीशन भारत में है, जैसे भारत का हाई कमीशन कनाडा में है, ये आप देख सकते हो, ये न्यू दिल्ली में आपको देखने को मिलेगा कनाडा का हाई कमीशन, ठीक है। अब इसके अलावा भी यहां पर बेंगलुरु में, चंडीगढ़ में, मुंबई में, यहां पर काउंसलेट्स हैं, वो छोटे लेवल पर होता है, ठीक है, इससे छोटा होता है। तो उन सभी जगहों पर कनाडा ने कहा है भारत से कि आप प्लीज हमें एडिशनल सिक्योरिटी प्रोवाइड करिए, और ये सब कुछ वियना कन्वेंशन के तहत मांगा गया है। मतलब कि अगर डिप्लोमेट को किसी भी प्रकार का डर रहता है, खतरा रहता है, और मैं आपको बता दूं नई दिल्ली जो दिल्ली पुलिस है उन्होंने ऑलरेडी ये सिक्योरिटी प्रोवाइड कर दी है और ज़्यादा से ज़्यादा सुरक्षा यहाँ पर लगाया जा रहा है ताकि कोई अनहोनी ना हो जाए। आपको पता ही है कुछ ना कुछ चलता ही रहता है, कोई आक्रोश में आकर कुछ कर बैठा, तो इसकी वजह से यहाँ पर जो सिक्योरिटी चीज़ें हैं वो सारी चीज़ें यहाँ पर लगा दी गई हैं। और वहीं दूसरी तरफ आप कनाडा में भी देखोगे तो हमारा भी जो मिशन है, हमारा भी जो हाई कमीशन है कनाडा में, वहां पर ऑलरेडी सिक्योरिटी लगा दी गई थी। इनफैक्ट मैं आपको बताता हूं कि इसी साल 18 जून को जब खालिस्तानी सपोर्टर्स ने किल इंडिया का पोस्टर रिलीज किया था और कहा था कि भारत जो है वो निजार के मृत्यु के लिए जिम्मेदार है, तो इसकी इसको देखते हुए कनाडा ने भारत के डिप्लोमेट्स के लिए सिक्योरिटी बढ़ा दी थी। पिछले साल भी आप देखोगे 25 सितंबर को तो टोरंटो और वैंकूवर में हमारे जो काउंसलेट्स हैं वहां पर भी सिक्योरिटी बढ़ाई गई थी, क्योंकि उस समय एक थ्रेट जारी किया गया था सिख फॉर जस्टिस, वही जो पन्नू मैंने आपको दिखाया था ना फोटो में, तो सिख फॉर जस्टिस ने यहां पर शटडाउन इंडियन मिशन ऐसा करके पूरा थ्रेट जारी किया था। तो आप समझ सकते हो, इसी से आपको समझ में आ गया। जैसे मान लो अगर ऐसी कोई हरकत भारत में होती है तो कनाडा एक्सपेक्ट करेगा ना कि भारत सरकार उन लोगों पर एक्शन लेगी। तो कनाडा के अंदर जब भारत के खिलाफ ये चीज हो रही है तो कनाडा सरकार उसको लेकर कुछ नहीं कर रही है, वो सिर्फ एक सिक्योरिटी प्रोवाइड कर दी है। इनफैक्ट उसको यहां पर एक्शन लेना चाहिए कि आप भारत के खिलाफ ऐसा कैसे बोल सकते हो, राइट। तो वो नहीं हो रहा है। खैर भारत में भी सिक्योरिटी को बहुत ध्यान से देखना होगा, क्योंकि जो रिलेशंस अभी हो रहे हैं उसकी वजह से, जैसा मैंने आपको बताया कि पाकिस्तान की आईएसआई प्लान के रच रही है, अब कुछ भी हो सकता है। इसको देखते हुए पंजाब पुलिस भी सतर्क हो गई है। और आपको याद होगा पिछले साल सिद्धू मूसेवाला उसको मार दिया गया था। तो उसी से रिलेटेड इन्वेस्टिगेशन में यहाँ पर जो गोल्डी बरार है वो फरार है, उसको यहाँ पर सर्च किया जा रहा है पंजाब पुलिस के द्वारा। देखना होगा किस तरह से और चीजें टर्न आउट होती हैं। कोई भी इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेशन आएगा मैं आपको बताऊंगा। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, देखो हम कनाडा की बात कर रहे हैं, नॉर्थ अमेरिका की बात कर रहे हैं, उससे रिलेटेड कुछ आइलैंड्स हैं यहाँ पर, उसके बारे में आपको बताना है दोनों स्टेटमेंट। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, UPSC की अगर आप तैयारी कर रहे हो, just use the code Ankit live to get maximum discount. And I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।